अगर आपके घर में कोई पार्टी हो या कोई गेस्ट आने वाले हो तो आप इस फ्रूट कस्टर्ड को ज़रूर बनाएं। एक तो ये ठंडा ठंडा खाने में बहुत ही टेस्टी लगता है, दूसरा इसे बनाना बहुत ही आसान है, तीसरा ये देखने में बहुत ही ब्यूटीफुल लगता है और इसका टेस्ट सभी को बहुत ही पसंद आता है। तो चलिए बिना देरी करते हुए हम इस टेस्टी और आसान डिजर्ट्स को बनाना शुरू करते हैं।
Fruit custard बनाने के लिए गैस पे यहाँ पे मैंने पैन रख दिया है। अब यहाँ पे हमने थोड़ा सा पानी डाल दिया है। साथ में यहाँ पे हमने हाफ लीटर फुल क्रीम दूध इसमें डाल दिया है। दूध डालने के बाद हम इसमें उबाल आने का वेट करेंगे। और ये लीजिए, दूध में उबाल आ चुकी है, ये आप देख सकते हैं। हमें इसे इस तरीके से चलाते हुए इसे थोड़ा हमें इसे गाढ़ा कर लेना है। ये आप देख सकते हैं, चार से पाँच मिनट हमने इसे इस तरीके से चलाते हुए इसे हमने थोड़ा सा गाढ़ा कर लिया है। ये देखिए, अब हम इसमें आधी कप चीनी डालेंगे। मीठा आप अपने हिसाब से कम या ज़्यादा कर सकते हैं। चीनी डालने के बाद हम इसे इस तरीके से चलाते हुए चीनी घुलने का वेट करेंगे। उसके बाद हम इसे तीन से चार मिनट चलाते हुए इसे भी हम गाढ़ा करते जाएंगे। और ये आप देख सकते हैं दूध गाढ़ी होनी शुरू हो चुकी है। तब तक हम चलते हैं नेक्स्ट प्रोसेस की ओर। यहाँ पे मैंने बाउल में आधी कप रूम टेम्परेचर पे रखी हुई दूध ले लिया है। उसके बाद हम इसमें two tablespoon vanilla fruit custard powder इसमें डाल दिया है। डालने के बाद हम इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। ये आप देख सकते हैं घोल हमने तैयार कर लिया है। चलते हैं गैस की तरफ। ये आप देख सकते हैं दूध हमारी गाढ़ी हो चुकी है। एक बार हम इसे चलाते हुए इस तरीके से जितनी भी साइड में मलाई जम रही है ना, इसे हम इस तरीके से करते हुए दूध में मिलाते जाएंगे। अब हमने जो कस्टर्ड पाउडर का घोल बना के तैयार किया था ना, धीरे धीरे करके हम सारे घोल को दूध में डाल देंगे। ये देखिए, इस तरीके से आप चलाते हुए इसे आप गाढ़ा करते जाएं। हमें इसे तीन से चार मिनट लग जाएंगे इसे हमें पकाने में, क्योंकि हमने जो कस्टर्ड पाउडर का घोल दिया है ना, इसे भी हमें पकाना थोड़ा ज़रूरी है। इसलिए आप इसे तीन से चार मिनट इस तरीके से करते हुए आप इसे पका लें। और ये आप देख सकते हैं दूध ऑलमोस्ट गाढ़ी हो चुकी है। ये देखिए, एक से दो मिनट हमें इसे और पका लेना है। इस तरीके से चलाते हुए इसे आप पका लें। अब हम इसमें हाफ टी स्पून हरी इलायची का पाउडर इसमें डाल देंगे। उसके बाद हम इसे दूध में अच्छे से मिक्स कर देंगे। और ये आप देख सकते हैं हमने इलायची पाउडर को अच्छे से मिक्स कर दिया है। ये आप देख सकते हैं कस्टर्ड हमारा बन के बिल्कुल तैयार है। गैस के फ्लेम को ऑफ कर देते हैं। उसके बाद हम इसे एक बाउल में ट्रांसफ़र कर लेते हैं।
और ये लीजिए, हमने इसे एक बाउल में ट्रांसफ़र कर दिया है। अब हम इसे आधे घंटे के लिए रूम टेम्परेचर पे रहने देंगे। उसके बाद हम इसे एक घंटे के लिए फ्रिज में रख देते हैं। उसके बाद हम इसे आपको दिखाते हैं। एक घंटे के बाद हमने इसे फ्रिज से निकाल लिया है। कस्टर्ड ना बिल्कुल ही ठंडी हो चुकी है। ये देखिए, एक बार हम इसे इस तरीके से चला लेंगे। और ये आप देख सकते हैं कस्टर्ड हमारी बहुत ही अच्छी बन के तैयार हुई है। अब हम इसमें ना फ्रूट्स डाल देंगे। थोड़े से हमने यहाँ पे कटे हुए सेब ले लिया है, थोड़े से हमने अंगूर लिया है और थोड़े से हमने अनार लिया है। सारी चीज़ों को डाल करके ना हम इसे कस्टर्ड में अच्छे से मिक्स कर देंगे। फ्रूट्स आप अपने हिसाब से अपने पसंद की ले सकते हैं। इसे डालने के बाद हम इसे अच्छे से कस्टर्ड में मिक्स कर देंगे। ये देखिए, और ये आप देख सकते हैं हमने सारे फ्रूट्स को कस्टर्ड में अच्छे से मिक्स कर दिया है। ये देखिए, बहुत ही अच्छी कस्टर्ड बन के तैयार हुई है। ये आप देख सकते हैं ना ज़्यादा गाढ़ी और ना ज़्यादा पतली बन के तैयार हुई है। अब हम इसे सर्व कर लेते हैं। ये हमारी Fruit Custard बन के बिल्कुल तैयार है। घर में कोई छोटी मोटी पार्टी हो या कोई मेहमान आ जाए तो आप इस कस्टर्ड को बना करके तैयार कर सकते हैं और एंजॉय कर सकते हैं। इस तरीके से ना आप एक बार ज़रूर बना करके ट्राई कर सकते हैं। अब हमने जितनी भी फ्रूट्स को बचा के रखा हुआ था ना, अब इसके ऊपर ना हम थोड़ा थोड़ा डाल देते हैं ताकि देखने में ना और भी ये टेम्पटिंग लगे। वीडियो अगर आपको पसंद आई हो तो मेरे चैनल को लाइक करें, फैमिली फ्रेंड में शेयर करें। चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें। बहुत जल्द आपसे मैं मिलती हूँ नई रेसिपी के साथ। Thank you.